दोस्तों एप्पल ने बड़ी खुशी के साथ में अपनी iOS 18 की तारीफ करते हुए अपडेट दे दी थी कि ये लो, इसको पाके तुम काफ़ी ज़्यादा सुखी हो जाओगे। भैया आईफोन 14, 15 तो छोड़ो, iphone 16 के यूज़र भी कह रहे हैं कि भैया बैटरी का क्या नास मार दिया है, battery drain होती चली जा रही है, यूज़ कुछ कर नहीं पा रहे, पूरा दिन खत्म होने से पहले बैटरी खत्म हो रही है, बार बार चार्जिंग पर लगाना पड़ रहा है, फ़ोन यूज़ भी नहीं कर रहे तब भी बैटरी खर्च होती चली जा रही है। किस टाइप की अपडेट दे दी, कहीं बैटरी गेट का इशू फिर से तुमने क्रिएट तो नहीं कर दिया, क्योंकि अभी लेटेस्ट मॉडल के अंदर ऐसा कर रहे हो तो भैया अगला मॉडल क्या अगले महीने लेके आने वाले हो कि इसको ले लो, इसमें इशू सारे फिक्स हो जाएंगे। तो इसके ऊपर एप्पल ने एक और सॉफ्टवेयर अपडेट दे दिया इनको, लेकिन उससे भी ये चीज़ें फिक्स नहीं हुई। मैंने आपको बताया था ना कि कई सारे लोग यूँ कह रहे थे कि भैया प्रोसेसिंग चल रही होती है, जब भी कोई अपडेट आती है तो सात आठ दिन लग जाते हैं उस पूरी प्रोसेसिंग को कंप्लीट होने में, वो बैकग्राउंड में चलती रहती है। लेकिन लोगों को दस बीस दिन हो चुके हैं, उनका ये इशू फिक्स नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से अब लोग तो बगावत पर उतर आए हैं। लोगों ने Twitter पे कहना शुरू कर दिया है बॉयकॉट एप्पल, क्योंकि इस तरीके का बैटरी गेट ये दोबारा से लेके आ गए हैं। बताओ iphone 16 के साथ में भी ऐसा कर दिया तो इससे बड़ी हाहाकार क्या होगी। मतलब 14 15 का समझ में आता कि चलो उसको स्लो कर देते तो समझ में आता, लेकिन यहाँ पर हीटिंग का इशू भी है, स्लो भी है और ऊपर से बैटरी भी गायब होती चली जा रही है, जिसकी वजह से एप्पल को I think जल्द ही कोई अपडेट देनी पड़ेगी, वरना इस iOS 18 को उनको डाउनग्रेड करके iOS 17 देनी पड़ जाएगी अपडेट के नाम पे। दोस्तों काफ़ी टाइम पहले आपको एक खबर सुनने को मिली होगी कि इंडियन गवर्नमेंट अब इंपोर्ट पे लगाम लगाने वाली है लैपटॉप, पीसी और टैबलेट के जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, डेल, एचपी, लिनोवो, एमएसआई, मतलब कई तरीके की कंपनी है जो कि बाहर लैपटॉप बनवाती है और उसके बाद में यहाँ इंपोर्ट करके बेचती है। तो इस तरीके की चीज़ों को इंडियन गवर्नमेंट ने कहा है कि अब इस पर लगाम लगाई जाएगी, आपको अप्रूवल लेना पड़ेगा अगर आप इंपोर्ट कर रहे हो इस तरीके की चीज़ों को, जहाँ पर फिल्टर किया जाएगा क्वालिटी स्टैंडर्ड को, लो क्वालिटी वाले डिवाइसेस को रिजेक्ट किया जाएगा और ठीक है अच्छी क्वालिटी के आ रहे तो आने दिया जाएगा। और इसी के साथ साथ लोकल प्रोडक्शन को बढ़ावा देने के लिए ही ये कदम उठाया गया है कि भैया आप लोकल प्रोडक्शन करो, यहाँ पर फिर इनको इंपोर्ट करवाने के लिए इस तरीके की चीज़ों के ऊपर कोई भी अप्रूवल वगैरह लेना नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर आप प्रोडक्शन चालू करो अपनी, और एक जनवरी 2025 के बाद से अप्रूवल लेना पड़ेगा इनको इंडियन गवर्नमेंट से अगर ये लैपटॉप, पीसी, टैबलेट इंपोर्ट करेंगे, और उस पर भी फिर काफ़ी सारे झंझटबाजी होगी, जिसकी वजह से अच्छा यही रहेगा इन कंपनीज़ के लिए कि यहीं पर ये लोकली इसकी प्रोडक्शन चालू करे, जिससे कि कोई दिक्कत इनको आई ना। दोस्तों बीबीसी की एक नई रिपोर्ट के अंदर ये मालूम चला है कि नॉर्थ कोरिया के साइबर क्रिमिनल अब रिमोट आईटी वर्कर्स के तौर पर काम कर रहे हैं कई सारी वेस्टर्न कंपनीज के अंदर, और वो बेसिकली करते क्या है कि अपनी फेक एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री दिखा देते हैं, फेक डिटेल्स दिखा देते हैं, और उसके बाद में उनको हायर कर लिया जाता है कि भैया आपका सीवी तो बहुत ज़्यादा बढ़िया है, जिसके बाद में जैसे ही कंपनी के कंप्यूटर में उनको एक्सेस दी जाती है वो तुरंत ही कंपनी के पूरे कंप्यूटर नेटवर्क को हैक कर लेते हैं और उसके बाद में सेंसिटिव इंफॉर्मेशन डाउनलोड कर लेते हैं और रैंसमवेयर अटैक करने के बाद में उन कंपनी के कंप्यूटर को एकदम सीज सा ही कर देते हैं, जिसके बाद में पैसे की डिमांड रखी जाती है और कंपनियों को मजबूरन पैसा भी देना पड़ता है। तो इस तरीके की चीज़ें करने से हो ये रहा है कि 2017 से 2018 के बाद से जो न्यूक्लियर प्रोजेक्ट चल रहा है नॉर्थ कोरिया का, वो दरअसल बताया जा रहा है कि बिलियंस ऑफ यूएस डॉलर की इन्वेस्टमेंट सिर्फ हैकिंग से ही करके लाई जा रही है, जिससे कि उनका ये न्यूक्लियर प्रोजेक्ट इतनी तेज़ी से चल रहा है। दोस्तों 2025 से एप्पल अपने आईफोन यूज़र्स के लिए एक अच्छी चीज़ लेके आने वाला है। वो खुद का ये कॉलर आईडी फीचर लेके आने वाला है, जैसे कि ट्रू कॉलर होता है उसी तरीके से लेके आने वाला है। ट्रू कॉलर जो भी यूज़ करते हैं उनको मालूम चल जाता है जो भी बंदा कॉल कर रहा होता है, लेकिन उसके लिए आपका इंटरनेट ऑन रहना चाहिए। लेकिन ये अपनी लिस्ट के अंदर, चाहे आप ऑनलाइन हो ऑफलाइन हो, ये आपको जब भी सामने से कोई कॉल करेगा उसको बता देंगे कि ये कौन सा कॉलर है, ये स्पैम कॉलर है या फिर कोई बिजनेस से रिलेटेड है, अमेजोन कॉल कर रहा है, फ्लिपकार्ट कॉल कर रहा है या जोमेटो कर रहा है, स्विगी कर रहा है, मतलब नाम दे देंगे अगर कोई लेजिटिमेट बिजनेस है कि भैया ये कॉल कर रहा है आपको। अगर कोई स्पैम कॉलर कॉल कर रहा होगा तो उसके आगे स्पैम आ जाएगा लिखा हुआ, और बेसिकली उसको ब्लॉक भी कर देंगे अपने आप ही। दोस्तों इंडियन एयरलाइंस इस वक्त में काफ़ी ज़्यादा मुश्किलों में चल रही है, क्योंकि बीते एक हफ्ते से उनको 70 से ज़्यादा बॉम्ब थ्रेट आ चुके हैं। मतलब हर बॉम्ब थ्रेट के साथ में इंडियन एयरलाइंस को काफ़ी ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ रहा है। आप एयर इंडिया के बोइंग ट्रिपल सेवन को ही देख लो, जो कि 130 टन जेट फ्यूल के साथ में न्यूयॉर्क की तरफ उड़ रहा था मुंबई से टेक ऑफ करके, लेकिन टेक ऑफ के बाद ही उन्हें बॉम्ब थ्रेट मिल जाता है, जिसके बाद में उसको दिल्ली एयरपोर्ट पर इमरजेंसी लैंडिंग करवानी पड़ जाती है, जिससे कि 3 करोड़ रुपए का नुकसान हो जाता है इस तरीके के टेक ऑफ और लैंडिंग के अंदर, क्योंकि वो अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंचती नहीं है। और इसी तरीके से बहुत सा नुकसान झेलना पड़ रहा है इंडियन एयरलाइंस को, क्योंकि इस तरीके के Fake Bomb Threats आ चुके हैं और पिछले 7 दिनों में 70 से ज़्यादा ऐसे बॉम्ब थ्रेट आ चुके हैं जो कि उनको नुकसान पे नुकसान दिए जा रहे हैं। अब इसको निगलेक्ट तो किया नहीं जा सकता, क्योंकि हो सकता है 100 ऐसे बॉम्ब थ्रेट आ जाए और एक असली हो जिसको निगलेक्ट कर दिया तो पता नहीं कितने ही सैकड़ों पैसेंजर की जान जा सकती है, जिसकी वजह से अब एविएशन सेफ्टी बोर्ड की मीटिंग चल रही है कि भाई क्या किया जाए क्या नहीं किया जाए। अब तो मजाक ही बन चुका है कि इस तरीके के बॉम्ब थ्रेट अब आए जा रहे हैं आए जा रहे हैं। मतलब पहले तो साल में इक्का दुक्का आ जाते थे, लेकिन अब तो हफ्ते भर में 70 से ज़्यादा आ चुके हैं और शायद आने वाले कुछ दिनों में 100 से भी ज़्यादा हो जाए। तो मतलब इस तरीके की अगर चीज़ें होती रही तो भैया फ्लाइट तो उड़ानी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी। तो इसके ऊपर अब कुछ ना कुछ एक्शन लेना ही पड़ेगा, कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा। दोस्तों जियो एयरटेल का 5G पूरे इंडिया में पूरी तरीके से फैल चुका होगा, लेकिन वोडाफोन आइडिया का अभी तक अता पता नहीं है कि 5G कब आएगा कब नहीं आएगा। लेकिन उन्होंने बताया कि भैया अगले साल के मार्च में वो अपना 5G network launch कर देंगे। दिल्ली मुंबई से वो इसकी सबसे पहले शुरुआत करेंगे, बाकी का फिर वो बाद में कवर करेंगे। मैं तो हैरान हूँ कि भाई जिस तरीके से वोडाफोन आइडिया टिका हुआ है इस वक्त में, वो कह सकते हैं कि ये महान नहीं है, वो यूज़र महान है जो कि इसके ऊपर अभी भी टिके हुए हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोग शिफ्ट भी हो चुके होंगे एयरटेल पे या जियो पे या फिर किसी और नेटवर्क पे। हालांकि फिर है नहीं कोई, बी एस एन एल ही बचता है, तो मतलब उस पर भी चले गए होंगे एक बार को कि चलो सस्ता पड़ जाएगा, क्योंकि इसने भी आनन फानन में अपने रेट बढ़ा दी। ये नहीं कि अपने रेट रोक लेता, इसका अच्छा खासा भला हो जाता, बी एस एन एल का जो भला हो गया था वो इसका हो जाता है वी आई का, लेकिन इन्होंने क्या किया कि हम भी बढ़ाएंगे रेट। तो मतलब इस तरीके की नौटंकी करने से इन्होंने अपने ही पाँव पे कुल्हाड़ी मार दी। और देखते हैं कब फाइव जी आएगा और क्या स्पीड देगा क्या नहीं देगा।